सब्सक्राइब कीजिए हमारे Be Healthy India चैनल को और दबाईए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके हेल्थ से रिलेटेड सारी इंफोर्मेशन सब से पहले और ये बिल्कुल फ्री है कर दोस्तों आप लोग का सवगत एक बार फिर से हमारे Be Healthy India चैनल पर आज हम बात करने वाले कोल्डरिंग के बारे में कोल्डरिंग तो हर एज के हर उम्र के लोग पीना पसंद करते हैं पर इसके कुछ दूस प्रभाब भी हो सकते हैं तो आज मैं आपको ऐसे 6 पॉइंट बता आजाता है अगर आप इसकी रोज आधिक मात्रा सेवन करते हैं तो इसको लेने से आपको कॉर्णरी हर्ड डिजीज डाइबेटीस किड्नी डिजीज ऐसी जैसी गंपर समस्याय का सामना करना पड़ सकता है सेकंड पॉइंट है हमारा स्किन रेसिस कुछ कोल्डिंग में ब् कर दिया है अपने देश में पर हमारे देश में ऐसा कुछ भी नहीं होता हमारे देश में आज भी गर्मियों के सीजन में लोग पाने की जगह पे कोल्डिंग पीना ज्यादा पसंद करते हैं तो अच्छा होगा कि आप डोल्डिंग छोड़के जूस या फिर कोकोनट वाट करते हैं और हो सकता कि आपको भविश्य में जाके रूट कनाल तक करवाना पड़े तो अच्छा होगा कि अभी से आप अपनी आदत में सुधार करें चौता पॉइंट है ब्रेंड डेमेज जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना कोल्डिंग को बनाने के लिए रंगों का प्रयोग किया जाता है उसमें जो कलरिंग की जाती है वो बहुती नुकसान दायक होती है कंपनी अपने मुनाफे के लिए इसमें चीनी की जगा पे इसे मीठा बनाने के लिए एसपार्टेम नामक एक प्रदार्थ का प्रयोग करती है जो मश्तिष्ट की कोशिकाओं के लिए जहर के समान होता है पॉइंट नंबर पाँच समय से पहले व्रिध होना इसमें मौजूद फोसपेट और फोसफोरिक एसिड आपको समय से पहले ही व् आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि जो लोग ज्यादा कोल्डरिंग पीते हैं उन्हें इसके दुष्प्रभवों के बारे में पता चल सके तो आज के लिए दोस्तों इतना ही चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइ के लिजे इस चैनल पर दोस्तों आपको हैलसे रिलेटेड तारी वीडियो देखने को मिलेगी तो आज के लिए दोस्तों इतना ही खुश रहिए सलामत रहिए